यह काानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे बड़ा बच्चा दस साल का था और छोटा साज सारुका दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहते एक दूसरे के साथ खेलते और एक दूसरे के साथ ही गुंते एक दिन दोनों खेलते खेलती गाउं से थोड़ा दूर निकल आए अचानक खेलते खेलते दस साल के बच्चे का पैर फिसल गया और वहां कोई में गिर गया और जोर जोर से चिलनाने लगा अपने दोस्त की आवाज सुनकर जब चोटे बच्चे को इस बात का पता चला तो वह बहुत गबराया उसने अपने आसपास देखा और मदद के लिए चिलाया लेकिन वहां आसपास कोई नहीं था जो उसकी मदद कर सकता था अचानक उसकी नजर पासी पड़ी एक बाल्टी पर पड़ी जिस पर एक रसी बनी थी उसने वीना को सोचे वा रसी कोई में फेकी और अपने दोस्त को उस रसी को पकड़ने को बोला अगले ही परवा साथ साल का बच्चा उस दस साल के बच्चे को पागलों की तरह कुए से बाहर निकालने के लिए खीज रहा था वो छोटे से बच्चे ने अपने दोस्त को कुए से बाहर निकालने के लिए अपने पूरी जान लगा दी आखिर करवा बच्चा अपने दोस्त को बचाने में काम्याब हुआ और उसने अपनी दोस्त को कुवे से बाहर निकाल लिया लेकिन उन्हें असली डर तो इस बात का था कि जब वो गाउँ जाएंगे तो उन्हें बहुत मार पढ़ने वाली है खेर दोनों डरते डरते गाउँ पहुंचे और उन्होंने गावनों को खेलते-खेलते कुवे में गिरने और रसी के सारी छोटे बच्चे द्वारा बड़े बच्चे को बाहर निकालने वाली पूरी बात बता दी लेकिन गावनोंने उनकी बात पर विश्वास नहीं किया और हसने लगे कि अखिर एक साथ साल का बच्चे एक दस साल की बच्चे को रसी के सारी कोई से बाहर कैसे निकाल सकता है लेकिन वह मौझूद एक बजूर्ग ने बच्चों की बातों का भरोसा कर लिया उन्हें सब करीम चाचा कहते थे करीम चाचा गाव के सबसे समझदार बजूर्गों में से एक थे गाव वालों को जब करीम चाचा के बच्चों की बात पर विश्वास करने की बात पता चली तो सब इकठे होकर करीम चाचा के पास पहुचे और बोले चाचा हमें तो बच्चों की बात पर यकीन नहीं हो रहा है आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है गाम वालो की बात सुनकर करीम चाचा बोले बच्चे बता तो रहे हैं उन्होंने या कैसे किया बच्चे ने कुवे में रसी फेकी और दूसरे बच्चे को उपर किछ लिया गाम अलो को कुछ समझ नहीं आ रहा था फुल दिर पात करेम चाचा मुस्कुराए और बोले सवाल यह नहीं है कि बच्चे नहीं यह कैसे किया सवाल यह है कि वह यह कैसे कर पाया और इसका सिर्फ एक जवाब है कि जिस वक्त वह बच्चा यह कर रहा था उस वक्त उसको वह यह बताने वाला कोई नहीं था कि तू यह नहीं कर सकता यहां तक कि वह बच्चा खुद भी नहीं